अमावस्या के दिन तुलसी पौधे पे बांध देना या गुप्त चीज सात पुश्तों तक आपके धन बरसेगा। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से बन जाओगे करोड़पति। दोस्तों, अमावस्या के दिन माता लक्ष्मी जी को समर्पित होता है। कहा जाता है कि अमावस्या के दिन की गई पूजा साधना क्रिया से साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वरदान और आशीर्वाद मिल सकता है। अमावस्या की रात माता लक्ष्मी जी की जो भी व्यक्ति विधि विधान से पूजा पाठ करता है, उस व्यक्ति को माता लक्ष्मी जी अपने दोनों हाथों से कृपा देती है। हिंदू पंचांग के अनुसार 19 मई 2023 को पड़ने वाली ज्येष्ठ अमावस्या अपने आप में ज्यादा खास होने वाली है। इसी दिन शनि जयंती भी पड़ने जा रही है। अगर वेद पुराणों की माने इसी दिन से कई लाख लोगों की साढ़े सात और शनि दोष भी खत्म होने जा रहा है। दोस्तों, ज्येष्ठ अमावस्या 18 मई रात नौ बजकर बयालीस मिनट से शुरू होगी। इसका समापन 19 मई 2023 रात नौ बजकर बयालीस मिनट पर होगा। कहा जाता है कि अमावस्या जो होती है इसका शुभ समय हमेशा उदय तिथि पर होता है, यानी कि 19 मई 2023 सुबह चार बजकर इक्कीस मिनट से ज्येष्ठ अमावस्या की शुभ तिथि शुरू होगी और इसका समापन रात नौ बजकर बयालीस मिनट पर होगा। अगर आप इस दौरान तुलसी पौधे के नीचे वह गुप्त चीज बांध देते हैं जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने आ रहे हैं, साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वो वरदान और वो आशीर्वाद मिलेगा जिसके बाद न केवल आपके जीवन की धन संबंधित परेशानियां खत्म हो जाएंगी बल्कि माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में आप खुद देखेंगे कैसे आपके पास धन चारों दिशाओं से खिंचा हुआ चला आएगा। एक तरीके से आपके जीवन में धन की वर्षा भी होगी। दोस्तों, वैदिक पुराणों की माने तो कहा जाता है कि अगर कोई अपने जीवन में गरीबी, दरिद्रता, परेशानी, कष्ट, इन समस्याओं से बहुत ज्यादा परेशान है, किसी व्यक्ति के जीवन में धन आना बंद हो गया है और अगर वो पूरे साल पूजा पाठ नहीं कर पाता है और सिर्फ ज्येष्ठ अमावस्या के दिन वह थोड़ी सी भी पूजा पाठ कर लेता है तो उस व्यक्ति को साक्षात माता लक्ष्मी का वरदान और आशीर्वाद मिलता है, जिसके बाद उस व्यक्ति के जीवन की हर तरह की गरीबी, परेशानी, कष्ट, समस्याओं से उसके बारे में जानना आपका बहुत ज्यादा जरूरी है।
तो इस चीज को बांधने की एक मुहूर्त है, उस मुहूर्त को मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, बस आप।
आप बार बार ये सोच रहे होंगे कि आखिर आप लोग अगर माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद पाना चाहते हैं तो आपको तुलसी पौधे की पूजा क्यों करनी है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, तुलसी का पौधा माता लक्ष्मी जी का स्वरूप माना जाता है। कहा जाता है तुलसी पौधे के प्रत्येक पत्ते पर भगवान विष्णु जी वास करते हैं और तुलसी पौधे की जड़ में पूरा स्वर्ग बचता है। इसीलिए अगर ज्येष्ठ अमावस्या के दिन आप तुलसी पौधे की पूजा करते हैं तो आपको साक्षात माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद और वरदान हासिल होता है, जिसके बाद आपके जीवन से हर तरह की समस्याओं से आपको मुक्ति मिल जाती है। और अगर आप पूरे साल पूजा पाठ उपाय नहीं कर पाते हैं और सिर्फ ज्येष्ठ अमावस्या के दिन आप तुलसी पौधे की थोड़ी सी ही पूजा कर लेते हैं, तो यकीन मानिए दोस्तों, पूरे साल की पूजा का पुण्य आपको एक दिन की पूजा में ही मिल जाता है। और ज्येष्ठ अमावस्या पर माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होती है। कोई भी व्यक्ति अगर तुलसी पौधे की थोड़ी सी भी पूजा करता है, माता लक्ष्मी जी उस व्यक्ति को तुरंत ही वरदान और आशीर्वाद दे देती है। इसीलिए दोस्तों, अगर आप भी चाहते कि माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आप पे और आपके परिवार पर सदैव बना रहे, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आप करोड़पति बन जाएं, माता लक्ष्मी जी का वो वरदान और वो आशीर्वाद मिले आपको जिसके बाद आपके जीवन में धन की वर्षा हो है। तुलसी पौधे के बारे में कुछ ऐसे नियम है जो आपका जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसके बारे में हमारे वेद पुराणों में बताया गया है। अगर आप इन नियमों को नहीं मानते हैं और आप तुलसी पौधे का उस तरह से ख्याल नहीं रखते हैं और उन नियमों का पालन नहीं करते हैं जिसके बारे में वेद पुराणों में लिखा हुआ है, तो दोस्तों न केवल माता लक्ष्मी जी बल्कि भगवान विष्णु जी भी आपसे रुष्ट हो जाएंगे, जिसके बाद आपका बुरा समय जरूर ही शुरू हो जाएगा। तो ऐसे कौन से नियम हैं जो आपको तुलसी को लेकर के मानना चाहिए? सबसे पहले इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर आपके घर पर तुलसी का पौधा लगा हुआ है, कभी भी तुलसी पौधे के आसपास झाड़ू पोछा मत रखिएगा। दूसरा, तुलसी पौधे के आसपास के क्षेत्र को हमेशा साफ सुथरा रखिएगा। तीसरा, हमेशा इस बात का ध्यान रखिएगा कि रविवार के दिन कभी भी तुलसी पौधे को पानी नहीं दिया जाता है, इससे आपकी दरिद्रता आपके पीछे पड़ जाती है। और एक बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा दोस्तों, तुलसी पौधा एक पौधा नहीं बल्कि एक देवी पौधा है। हमेशा कभी भी आप लोग किसी भी शुभ कार्य के लिए घर से बाहर जा रहे हो, उससे पहले आप तुलसी पौधे के सामने नतमस्तक होकर के प्रणाम करते हैं तुलसी पौधे को, तो इससे आपको उस कार्य में सफलता मिलती है जिस कार्य के लिए आप लोग जा रहे हैं। इसी तरह से अगर आप लोग प्रतिदिन तुलसी पौधे को एक लोटा जल दे रहे हैं तो इससे आपको स्वर्ग में रास्ता मिलता है जाने का। और कोई भी व्यक्ति अगर सुबह सोकर के उठता है और वो तुलसी पौधे के दर्शन करता है तो इससे उस व्यक्ति का भाग्य हमेशा उसका साथ देता है। ये कुछ ऐसे नियम है जो तुलसी पौधे को लेकर के आप जानते हैं और इन नियमों का पालन करते हैं तो हमेशा भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की आप पर बनी रहेगी और आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करेंगे।